नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Unlearningpathshala के यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, कल RRB je का नोटिफिकेशन आया और हमने देखा कि उसमें सिर्फ 8000 वैकेंसीज हैं, जबकि 2018 में 13000 वैकेंसीज थी। 2018 के बाद 6 साल बाद नोटिफिकेशन आया और वैकेंसीज कितनी मिली देखने को, सिर्फ और सिर्फ 8000। मतलब वैकेंसीज को बढ़ना चाहिए था, इतने लंबे समय के बाद आई हैं, लेकिन ये तो वैकेंसीज कम हो गई हैं। एटलीस्ट उतनी वैकेंसीज तो देते हैं जितनी पिछली बार आई थी। और ऊपर से इस बार कोई वेटिंग लिस्ट नहीं है, जितनी वैकेंसीज हैं उतने ही बच्चों को सिलेक्ट किया जाएगा, डीवी और मेडिकल के लिए बुलाया जाएगा। तो ये एक अच्छी चीज़ नहीं है, लेकिन हमारे हाथ में कुछ नहीं है, हम अपना काम कर सकते हैं, सिर्फ पढ़ाई कर सकते हैं, एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो जब से हमारा ये नोटिफिकेशन आया है, मैं आप सभी को बता दूँ कि मैं ऑलरेडी RRB je में अभी ट्रेनिंग कर रहा हूँ। मेरा 2018 का हमने एग्जाम दिया था और उसमें मेरा वेटिंग में नाम रहा, वेटिंग हमारी क्लियर हुई है और अब मेरी एक साल की ट्रेनिंग चल रही है, ठीक है। एसएससी छोड़ के मैं अब RRB je में आ गया हूँ। तो मैं आपको इस चीज़ के लिए अच्छे से गाइड कर सकता हूँ पूरे प्रोसेस को लेकर कि कैसे कैसे आपका रिक्रूटमेंट प्रोसेस रहेगा, क्या क्या आपकी Cut Off रहेगी, क्या आपकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए, किन बुक्स को आपको फॉलो करना है और कैसे आपको एग्जाम को क्रैक करना है। तो कल से जब से नोटिफिकेशन आया है, बच्चों के इसी चीज़ को लेकर ज़्यादा डाउट्स आ रहे हैं कि पहली चीज़ तो कि सर हम कौन से जोन से फॉर्म को फिल करें कि हम थोड़ा सा सेफ साइड में रहें, ठीक है। दूसरी चीज़ सर्टिफिकेट्स को लेकर, कास्ट सर्टिफिकेट, ओबीसी, ईडब्ल्यूएस, इनको लेकर बच्चों को बहुत दिक्कत आ रही है। और उसके अलावा बच्चों के बहुत सारे डाउट्स है कि सर हम सीबीटी 1 की तैयारी कैसे करें, कौन सी बुक्स को पढ़ें, क्या स्ट्रेटजी अपना है, उन सारी चीज़ों को लेकर। तो मैं इन सब चीज़ों के ऊपर वीडियो बनाऊंगा। इसी चीज़ के लिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आपको इन्फॉर्म करने के लिए कि धीरे धीरे मैं सारे टॉपिक्स कवर करूंगा और इस जर्नी में अभी शुरू से लेकर के लास्ट तक मैं आपके साथ रहूंगा। बस आपको भी चैनल के साथ जुड़े रहना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है। आज इस वीडियो में सिर्फ मैं आपको इतना बता रहा हूँ कि आपके जो एग्जाम्स हैं वो कब कब हो सकते हैं, ठीक है। सीबीटी 1 कब हो सकता है, सीबीटी 2 कब हो सकता है और फाइनल रिजल्ट कब आ सकता है, डीवी मेडिकल कब हो सकता है। पिछले डाटा के बेस पर हम इस चीज का थोड़ा सा आइडिया लगाएंगे और आपके पास कितना टाइम है अपनी तैयारी करने के लिए, ठीक है। चलो पहले इस चीज को एक बार देख लेते हैं। यहाँ पर आप अपनी स्क्रीन के ऊपर देखो, जो आपको फोटो दिख रही है, इसके अंदर देखोगे 2018 में जो नोटिफिकेशन आया था, ये 29 दिसंबर को नोटिफिकेशन आया था 2018 में। रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुए थे सेकेंड जनवरी से और थर्टी फर्स्ट जनवरी को रजिस्ट्रेशन बंद हो गए थे। और इस बार जो आया है हमारा नोटिफिकेशन 27 जुलाई को आया है। 30 जुलाई 2024 से हमारे स्टार्ट होगी एप्लीकेशन और एंड हो जाएगी 29 अगस्त 2024। अब 2018 में आप देखोगे तो सीबीटी 1 हुआ था हमारा 22 मई को, तो लगभग लगभग आपके पास कितने समय, कितना टाइम था नोटिफिकेशन आने के बाद, जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल और मई, लगभग 5 महीने के बाद आपका एग्जाम हुआ। तो उसी के बेस पे हम अगर देखें इस बार हमारा पेपर कब हो सकता है, तो अगर हम 5 महीने ही लेकर चलें, 4 से 5 महीने, तो ये मान के चलो कि दिसंबर तक आपका एग्जाम जो है हो जाएगा, ठीक है। नवंबर के बाद दिसंबर में आपका एग्जाम कभी भी लिया जा सकता है, दिसंबर में या जनवरी में।
तो आपको उस हिसाब से प्रिपेयर करके चलना है, अपनी तैयारी उस हिसाब से करनी चाहिए कि आप दिसंबर तक सीबीटी वन देने के जो है काबिल हो, आपकी तैयारी अच्छी हो। सीबीटी टू जो हुआ था हमारा 2018 में, सीबीटी वन के मई में होने के बाद सितंबर में हुआ था, फर्स्ट सितंबर। तो आपको कितना टाइम मिल गया? तो मई तो देखो 22 मई के बाद जून, जुलाई, अगस्त, लगभग तीन महीने आपको मिल गए थे यहाँ पे, तीन साढ़े तीन महीने। तो उसी के बेस पे अगर हम बात करें तो आपका सीबीटी टू का एग्जाम जो हो सकता है वो अगले साल 2025 में मार्च तक एग्जाम कराया जा सकता है, ठीक है। डीवी प्लस मेडिकल जो हमारा हुआ था वो एक साथ हुआ था। सीबीटी टू एक सितंबर को हुआ, इसका रिजल्ट दो महीने बाद आ गया था, दो नवंबर या एक नवंबर के आसपास 2019 में, और दिसंबर 2019 से इसके डीवी स्टार्ट हो गए थे, जो कि सेके दो दिसंबर से 20 दिसंबर इसके आसपास चले थे। एग्जैक्ट डेट्स मेरे को याद नहीं है। मेरा जो हुआ था वो 9 दिसंबर को डीवी हुआ था, ठीक है। तो इस बार डीवी जो मेडिकल आपका हो सकता है वो जून 2025 तक हो सकता है। फाइनल रिजल्ट हमारा आया था 25 जनवरी को, मेरे को अभी तक अच्छे से याद है 25 जनवरी को हमने उस दिन नई गाड़ी खरीदी थी और हम गाड़ी खरीद के शोरूम से बाहर ही निकले थे, पेट्रोल भरवा रहे थे उसके अंदर, और तभी रिजल्ट आया। मैं रिजल्ट देख के बहुत खुश हुआ था और आंखों में मतलब आंसू आ गए थे, लेकिन मैंने बाद में जब उसको ध्यान से देखा तो वो रिजल्ट, मैंने रोल नंबर सर्च करा, रोल नंबर वहां पर था, लेकिन जब बाद में देखा तो वो जो रोल नंबर था वो वेटिंग लिस्ट के अंदर आ रखा था। इन्होंने वेटिंग लिस्ट और फाइनल लिस्ट एक ही दिन दे रखी थी, तो बड़ा दुख हुआ था इस बात से उस टाइम, ठीक है। तो चलो ये बात की बात है। फाइनल रिजल्ट जो अब आपका आ सकता है वो सितंबर 2025 तक, और फाइनल पोस्टिंग जो हुई थी 2018 में वो जनवरी में रिजल्ट आने के बाद अगस्त तक हो गई थी। तो आपकी फाइनल पोस्टिंग जो इस वाले रिक्रूटमेंट की है वो कहाँ कब तक जा सकती है? छब्बीस, दो हज़ार छब्बीस फरवरी तक जा सकती है, ठीक है। तो लगभग लगभग डेढ़ साल आपको पूरा लग सकता है इस प्रोसेस के अंदर, पर आपको अपनी तैयारी अच्छे से करते चलनी है। एक साल के अंदर एटलीस्ट जो है आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। मैंने लिखा ना सितंबर 2025, तब तक आपका फाइनल रिजल्ट आ जाएगा। लगभग लगभग एक अप्रोक्सीमेट डेट्स हम यहाँ से आ, पता कर सकते हैं कि इसके आसपास जो है हमारे एग्जाम होने हैं, तो आपको उस हिसाब से तैयारी करते हुए चलना है, ठीक है। अब बात आती है कि आपको कैसे सारी चीजें करनी है, तो इन चीजों के ऊपर मैं वीडियो लेकर आऊंगा। मैं आपको पूरी की पूरी स्ट्रेटजी बताऊंगा, कैसे मैंने पढ़ाई की थी, क्या मेरा स्कोर रहा था सीबीटी वन में, कितना नॉर्मलाइज्ड स्कोर हुआ था, सीबीटी टू में मेरा स्कोर कितना रहा था, कितना वो नॉर्मलाइज हुआ था, ठीक है, मेरिट इंडेक्स कैसे बना था, मेरा कितना मेरिट इंडेक्स था, इन सारी चीजों के ऊपर मैं बात करूंगा, लेकिन आगे आने वाली वीडियो में। उनसे पहले हमारी प्रेफरेंस रहेगी कि हम फॉर्म जो फिल कर रहे हैं उसको अच्छे से फिल करें। तो मैं अपना फॉर्म फिल करके दोबारा से आपको दिखाऊंगा कि आपकी कोई गलती ना हो। मैं एग्जाम देने नहीं जाऊंगा, बस फॉर्म को फिल करूंगा ये दिखाने के लिए कि आप फॉर्म को ठीक से फिल कर सकें, ठीक है। उसके अंदर पोस्ट प्रेफरेंस किस हिसाब से भरनी है और कौन से जोन से आपको सिलेक्ट करना है, फॉर्म फिल करना है, तो वो सारी चीजें मैं उस वीडियो के अंदर बताऊंगा। तो चैनल के साथ जुड़े रहना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है। उसके बाद मैंने बहुत सारी चीजें सोची हैं इस जर्नी में आपके लिए। यहाँ पे देखो ट्रेनिंग के अंदर मेरे साथ बहुत सारे जेई हैं जिनकी ट्रेनिंग साथ चल रही है और सब अलग-अलग बैकग्राउंड से आए हैं, सब बहुत अच्छी अच्छी जॉब्स को छोड़कर भी आए हैं। तो मैं आपके लिए इंटरव्यू कंडक्ट करूंगा उन दो, उन, अ, मतलब दोस्तों के जिनसे आपको कुछ मिलेगा सीखने को, ठीक है। मतलब काफी अच्छे अच्छे लोग हैं यहाँ पर जो इस पोस्ट पर आए हैं, तो आपको एक मोटिवेशन मिलेगा इस एग्जाम को क्रैक करने का। मैं आपके लिए इंटरव्यू लेके आऊंगा और आप चाहते हैं अगर मुझसे कि कुछ ये क्वेश्चन मैं इंटरव्यू के अंदर इंक्लूड करूं तो आप कमेंट सेक्शन में मेरे को वो क्वेश्चन बता सकते हैं, मैं इंटरव्यू में इंक्लूड करूंगा। इसके अलावा अगर आपको कोई भी डाउट आ रहा है किसी भी तरह का, चाहे वो सर्टिफिकेट को लेकर, एजुकेशन क्वालिफिकेशन को लेकर, एज को लेकर, मेडिकल को लेकर, किसी भी तरह का, तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। यहाँ पर मेरे साथ बहुत सारे दोस्त हैं, अगर मुझे नहीं आता होगा तो मैं उनसे पूछ करके आपका डाउट जरूर क्लियर करूंगा, ठीक है। उसके अलावा मैं आपको बताऊंगा ट्रेनिंग का मेरा एक्सपीरियंस कैसा है, एक साल की ट्रेनिंग जो चल रही है इसके अंदर कहाँ कहाँ कैसे कैसे हमारी ट्रेनिंग रहती है। इस एक साल में हम कई जगह पर घूमते हैं भारत के अंदर, ठीक है। बैंगलोर हो गया, बिहार हो गया, यूपी हो गया, अमृतसर हो गया, बहुत सारी जगह घूमते हैं। एक साल गोल्डन पीरियड होता है, ठीक है। वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा, आपको सैलरी स्लिप दिखाऊंगा अपनी, आपको क्या इसके अंदर प्रमोशन एस्पेक्ट है, सारी चीजों के ऊपर हम बात करेंगे धीरे धीरे धीरे, ठीक है। बस आपको क्या करना है, इस चैनल के साथ जुड़े रहना है। और अगर इस वीडियो पे लगभग दस हजार व्यूज आ गए या एक हजार लाइक आ गए तो मैं आपके लिए मतलब ये वीडियोस में मैंने प्लान करी है सब लेकर आऊंगा। लेकिन अगर आपका रिस्पॉन्स अच्छा नहीं आया तो मेरा भी इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा और मैं भी फिर आ, थोड़ा सा ढील छोड़ूंगा वीडियो बनाने में। तो कोशिश करना जितना ज्यादा आप इस वीडियो को प्रमोट कर सको, जितना ज्यादा आप इस वीडियो को शेयर कर सको सभी ग्रुप्स में, जो भी दोस्त आपकी तैयारी कर रहे हैं, ठीक है। लगभग दस हजार व्यूज या एक हजार लाइक कोई भी एक चीज हो गई तो मैं थोड़ा अपनी तरफ से जल्दी कोशिश करूंगा चीजें लाने की। और अगर मुझे लगा आपका रिस्पॉन्स अच्छा नहीं आ रहा है तो फिर मैं धीरे धीरे लेकर आऊंगा, ठीक है। बाकी आपके साथ मैं जुड़ा रहूंगा। अगर आपको कोई भी डाउट है तो आप मुझसे पर्सनली भी पूछ सकते हैं। आप Instagram पे mathsbyravisir आईडी सर्च करना, दो हज़ार के आसपास सब्सक्राइबर है, वहां पर आप मेरे को मैसेज कर सकते हैं। बाकी आप मेरे साथ Unlearningpathshala के Telegram चैनल पे जुड़ सकते हैं, वहां पे मैं आपको इससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन देता रहूंगा। जैसे अभी जो मैं इसकी जो हर जोन की Cut Off जो है अलग अलग जाती है, तो दो हज़ार अट्ठारह की कितनी Cut Off रही हर जोन की, उसकी पीडीएफ मैं कल तक या परसों तक डाल दूंगा। तो इस तरह से जो भी इन्फॉर्मेशन मेरे को लगेगी आपके लिए बेनिफिशियल है तो वो मैं आपको आपके साथ Telegram चैनल पर ही शेयर करूंगा। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर देना। मिलते हैं अगली वीडियो में, धन्यवाद, जय हिंद।